हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? अच्छे ही होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज हम आए हैं konark में, यहाँ पे Sun temple dekhne। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ आसपास में बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है और यहाँ पे काफ़ी सारे काजू के पेड़ भी थे और यहाँ पे काजू बहुत सस्ता है। यहाँ पे काजू आपको साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ, साढ़े छः सौ कई कई दाम बोलेंगे, लेकिन वो चार सौ, साढ़े चार सौ रुपये किलो में दे देते हैं। यहाँ पे आपको कुछ भी लेना हो, काजू लेना हो या कोई भी गिफ्ट आइटम लेना हो, जो भी यहाँ पे मिल रहा है, आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग करनी पड़ेगी क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा ज़्यादा रेट बोलते हैं। यहाँ पर कैमरा वाले बहुत मिलेंगे जो आपकी बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटो खींच देंगे, क्योंकि यहाँ पे फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छी आ रही थी। और यहाँ पर जो है ना टिकट लेके अंदर जाना पड़ेगा, आप टिकट लेना भूल मत जाना। हम टिकट लेना भूल गए थे तो अंदर गए तो हमें वापस लौट के टिकट लेना पड़ा। पीने के पानी की और टॉयलेट की यहाँ पे काफ़ी अच्छी व्यवस्था थी, सब कुछ साफ़ सुथरा था, पानी भी अच्छा था। और यहाँ पर जो आप Sun temple है ना, इसके अंदर नहीं जा सकते, अंदर जो है वो एंट्री बंद हो गई है। सुनते हैं कि शायद अंदर पूरा जो मंदिर है ना उसके अंदर पूरा बालू भर के चारों तरफ से उसको बंद कर दिया गया है।
तो ये जो है ना मैं थोड़ा पास से दिखाती हूँ आपको टेंपल, ये काफ़ी खूबसूरत है और इसमें अंदर ही अंदर जो कटिंग करके जो डिज़ाइन बनाया गया है वो काफ़ी अच्छा है। लेकिन अब ये इतना पुराना टेंपल हो गया है कि धीरे धीरे झड़ रहा है। चारों तरफ जो इसके चक्र बने हैं ना वो बहुत सुंदर लगता है। मतलब मुझे तो बेसिकली वो चक्र ही सबसे ज़्यादा सुंदर लगा और वो चारों तरफ बने हैं। और ये जो पूरा मंदिर है ये एक रथ के आकार में बना हुआ है।
तो पास से देखिए तो इस मंदिर का जो स्कल्पचर है वो बहुत अच्छा है, क्योंकि मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मुझे इस तरीके का जो मॉन्यूमेंट है वो देखना बहुत अच्छा लगता है। जब भी आप Sun temple dekhne जाएं तो थोड़ा सा टाइम लेके जाएं, वहाँ पे थोड़ा सा बैठना अच्छा लगता है। और बाहर जो मार्केटिंग है उसको घूमने में थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, थोड़ा बार्गेनिंग करने में टाइम लगेगा, तो थोड़ा अच्छा टाइम लेके जाएं। तो यहाँ पर घूमने के लिए काफ़ी लोग आते हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी भीड़ देखी यहाँ पर। और यहाँ पर लोग ज़्यादातर एक ही चीज़ खरीदते हैं, वो है काजू। जो आता है वो लगता है कि काजू तो ज़रूरी ख़रीदता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि थोड़ा-थोड़ा कहीं-कहीं से डैमेज हो रहा है और इस वाले एरिया में तो मुझे लगा कि थोड़ा ज़्यादा ही डैमेज हो गया है, पर कोई बात नहीं, अभी भी देखने लायक बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे से इसको संजोया जा रहा है। और ये है बाहर का मार्केट, काफ़ी अच्छा मार्केट है, बहुत सारी अच्छी-अच्छी चीज़ें हैं, काफ़ी एंटीक चीज़ें भी हैं। हमने यहाँ पे नारियल पानी पिया और फिर हम यहाँ से निकल लिए भुवनेश्वर के लिए। ये देखिए, ये हम महानदी को क्रॉस कर रहे हैं, अब हम भुवनेश्वर पहुँचने वाले हैं। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, प्लीज़ सब्सक्राइब।